इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही सामान्य पैटर्न के alopecia, female pattern hair loss के ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इस ट्रीटमेंट में कुछ बेसिक इन्वेस्टिगेशन कराना पड़ता है डॉक्टर को, ये जानने के लिए कि व्यक्ति जो महिला है उसके हार्मोन में कोई डिस्टर्बेंस है कि नहीं है। तो कुछ टेस्ट होते हैं जैसे कि हार्मोनल टेस्ट होते हैं जैसे L H, F S H, D H E A S, serum prolactin, इस तरह के टेस्ट कराए जाते हैं। इसके अलावा आपका डॉक्टर कंप्लीट ब्लड काउंट, मतलब कि आपके शरीर में खून की मात्रा कितनी है, थायराइड ग्रंथि आपका सही काम कर रही है कि नहीं कर रही है, इस तरह का भी टेस्ट का एडवाइस दे सकता है। इसी तरह से यदि पीसीओडी की पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसऑर्डर का डाउट है डॉक्टर को, तो वो अल्ट्रासाउंड का भी इंडिकेशन दे सकता है टेस्ट कराने के लिए। और मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो तो सीरम इंसुलिन लेवल भी मेजर किए जा सकते हैं। तो इस तरह के कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं, साधारणतः बहुत ही सिंपल टेस्ट होते हैं, उनको कराया जाता है। कुछ ही केसेस में थोड़े कॉम्प्लेक्स टेस्ट एडवाइस किए जाते हैं। इसके इलाज के लिए दो कैटेगरी में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं, खाने वाली दवाइयाँ और लगाने वाली दवाइयाँ। पिछले वीडियो में हमने बात किया था कि कैसे ये बीमारी होती है। तो जो मेल हार्मोन होता है, जो एंड्रोजन होता है, टेस्टोस्टेरोन एंड डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन, तो इसकी एक्टिविटी को रोकने के लिए अब खाने वाली दवाइयाँ कई तरह की उपलब्ध हैं। तो जिसमें एक महत्वपूर्ण दवाई होती है स्पाइरोनोलैक्टोन नाम की दवाई। स्पाइरोनोलैक्टोन जो दवाई होती है ये मेडिसिन में दूसरी बीमारियों जैसे कि बीपी को कम करने के लिए पहले ज़्यादा यूज़ की जाती थी, अब कम इस्तेमाल की जाती है। तो इस परेशानी में स्पाइरोनोलैक्टोन का बहुत ही लो डोज रेगुलरली दिया जाता है। तो जब आपका डॉक्टर स्पाइरोनोलैक्टोन इस बीमारी के लिए दें तो बिल्कुल भी ना घबराएं, ऐसा ना सोचें कि आपको बीपी की दवाई क्यों दे दी गई है। तो बीपी का इफेक्ट साधारणतः लो डोज पर नहीं पाया गया है। तो जो लो डोज दवाई यूज़ की जाती है वो इसमें काफ़ी कारगर पाई गई है। तो जो स्पाइरोनोलैक्टोन नाम की दवाई होती है वो 50 से 100 मिलीग्राम के डोज में दी जाती है और साधारणतः छः महीने से साल भर या फिर ज़रूरत पड़ने पे और भी लंबे समय के लिए दी जा सकती है। स्पाइरोनोलैक्टोन से ही रिलेटेड एक ड्रग होती है ड्रोस्पेरिनोन, इस दवाई को भी कुछ डॉक्टर प्रीफर करते हैं। इसके अलावा एक न्यू मेडिसिन है जो कि कुछ डॉक्टर्स अब यूज करना शुरू कर दिए हैं, जिसका नाम होता है बाइकलूटामाइड। इस दवाई को भी अब कुछ सेंटर्स पे यूज किया जा रहा है। एक दवाई जो है जिसका नाम होता है finasteride, वो भी दवाई काफ़ी ज़्यादा इसके यूज़ में, इसके इलाज में काफ़ी ज़्यादा प्रीफर की जाती है। तो finasteride जो दवाई यूज़ की जाती है वो साधारणतः पुरुषों में एक मिलीग्राम के रोज़ डोज में यूज़ की जाती है, जबकि महिलाओं में दो मिलीग्राम से लेकर के पाँच मिलीग्राम तक ये दवाई यूज़ की जाती है। तो ये जो मेडिसिन है ये लंबे समय तक के यूज़ के बाद भी काफ़ी सेफ पाई गई है। बहुत ही थोड़े पेशेंट्स में ही कुछ माइनर साइड इफ़ेक्ट्स देखे गए हैं। तो finasteride नाम की मेडिसिन जो होती है उस मेडिसिन से भी कुछ लोग बहुत एंग्जियस हो जाते हैं कि ये मेडिसिन मुझे क्यों दिया गया है, लेकिन उससे बिल्कुल घबराना, इस मेडिसिन का भी काफ़ी ज़्यादा उपयोग ही इस प्रॉब्लम में किया जाता है। इसी तरह से कुछ और भी हार्मोन थेरेपी जैसे कि न्यूअर एंटी एंड्रोजन, मतलब कि anti male hormone based oral contraceptive pills, जो कि गर्भ निरोधक गोलियां, मतलब जिनका इस्तेमाल गर्भ निरोध के लिए भी किया जाता है, मतलब कि प्रेगनेंसी रोकने के लिए किया जाता है, तो वो दवाई भी इस बीमारी में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है और काफ़ी केसेस में इसका अच्छा असर पाया गया है। तो इसमें डायन 35 नाम की एक मेडिसिन है जो काफ़ी प्रचलित है, और जो सॉल्ट होता है वो साइपोटेरॉन एसीटेट नाम का मॉलिक्यूल इसके इसमें मिला होता है, प्लस एथाइनिल एस्ट्राडायोल मिला रहता है। तो इस ये जो जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है इसको शॉर्ट फॉर्म में ओसीपी बोला जाता है। जब ये अनमैरिड, मतलब कि जिन आ, आ, लड़कियों की शादी नहीं हुई है, अनमैरिड लड़कियों को जब दिया जाता है, फीमेल्स को जब दिया जाता है, तो वो काफ़ी ज़्यादा एंग्जियस हो जाती हैं। वो सोचती हैं कि ये मेडिसिन हार्मोन थेरेपी मुझे क्यों दी जा रही है इस परेशानी में। तो हार्मोन थेरेपी जो दी जाती है उसका यहाँ पर प्रेगनेंसी रोकने के पर्पज़ से नहीं दी जाती है। ये आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलर करने के लिए, जो शरीर के अंदर हो रहे हार्मोनल डिस्टर्बेंसेज हैं उनको करेक्ट करने के लिए ये दवाई दी जाती है। इसका प्रेगनेंसी रोकने से इस परेशानी में कोई लेना देना नहीं है, मतलब यहाँ पर इसका इफेक्ट दूसरा है। एक ही दवाई के कई सारे असर होने की वजह से उसकी कई सारी उपयोगिता लाई जा सकती है। तो उसी तरह से जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल होती है वो यहाँ पर दूसरे पर्पज की वजह से यूज़ की जाती है। तो इन दवाइयों को जब भी आपका डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे तो उसको बिना किसी एंग्जाइटी के, बिना किसी घबराहट के ले ले लें इसे। यदि आपका हीमोग्लोबिन कम पाया गया तो आयरन सप्लीमेंट्स या दूसरे विटामिन सप्लीमेंट्स भी दिए जा सकते हैं। अब जो महत्वपूर्ण दवाई, दूसरी जो महत्वपूर्ण दवाई आती है वो लगाने वाली दवाइयाँ आती हैं। तो इस बीमारी में जो सबसे ज़्यादा प्रचलित दवाई है वो है लगाने वाली मिनॉक्सिडिल दवाई। तो जो मिनॉक्सिडिल सोल्यूशन आता है वो दो परसेंट से पाँच परसेंट सोल्यूशन ही केवल स्त्रियों में यूज़ किया जाता है। इससे ऊपर का कंसंट्रेशन स्त्रियों में रिकमेंडेड नहीं है। तो इस दवाई को एक से दो बार आपको लगाना होता है, बाल के जड़ों में लगाना होता है और इसको थोड़ा सा मालिश करना होता है, मालिश करके छोड़ देना होता है। मिनॉक्सिल मिनॉक्सिडिल जब भी आप लगाना शुरू करते हैं तो ऐसा हो सकता है कि शुरू के कुछ दिनों में आपका बाल झड़ना बढ़ गया। तो यदि बाल झड़ना आपका बढ़ गया तो भी उस कंडीशन में आप बिल्कुल भी ना घबराएं। मिनॉक्सिडिल जो कमज़ोर बाल होते हैं उनको निकाल करके उनके जगह पे नए मोटे मजबूत बाल बनाता है। मतलब कि ये एनाजन जो हेयर, जो मोटे पहले जो मोटे हेयर्स थे, एनाजन हेयर को ये प्रमोट करता है और इसके अलावा हेयर स्कैल्प में ब्लड सप्लाई को भी बढ़ा देता है। तो इससे क्या होता है कि धीरे धीरे स्लोली स्लोली नए नए बाल भी उगते हैं, प्लस जो पुराने एग्जिस्टिंग हेयर होते हैं उनमें भी उनके डायमीटर बढ़ जाते हैं, उनका स्ट्रेंथ भी बढ़ जाता है। तो ओवरऑल इसका लॉन्ग टर्म पे काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट पाया गया है। मिनॉक्सिडिल साधारणतः बहुत ही सेफ मेडिसिन होती है। इससे बहुत ही कम केसेस में इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, जैसे सर में खुजली हो सकती है, लालपन हो सकता है, सर में एलर्जी हो सकती है, या फिर कभी-कभी थोड़े बहुत दूसरे जगहों पर भी नए बाल उग सकते हैं। तो इस कंडीशन में यदि आपको कोई साइड इफ़ेक्ट महसूस हो रहा हो तो अपने डॉक्टर से मिलें। डॉक्टर आपका जो बेस है उसको चेंज कर देगा, जैसे फोम बेस दे देगा, जेल बेस दे देगा, तो अधिकांश में वो प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाती है। इसी तरह से अब बहुत सारे न्यूअर मॉलिक्यूल्स भी ट्रीटमेंट में इसके अवेलेबल हैं, जैसे कि कपेक्सिल, प्रोकैपिल, रेडेंसिल, एनागेन, इस तरह के भी तमाम तरह के मॉलिक्यूल्स अब इस प्रॉब्लम के इलाज के लिए लगाने वाली दवाइयों में उपलब्ध हो गई हैं। लगाने वाली दवाइयों में बायोटिन, कैफीन भी अब अवेलेबल हैं। इसी तरह के कुछ आयुर्वेदिक प्रिपरेशन वाली दवाइयाँ भी आ चुकी हैं जिनसे कि पॉजिटिव इम्पैक्ट पाया जा रहा है। लेकिन ओवरऑल लास्ट लाइन के तौर पर यदि कहा जाए तो जो Female Pattern Hair Loss है, FPHL, ये एक बहुत ही चैलेंजिंग बीमारी है डॉक्टर के लिए भी, मरीज़ के लिए भी, क्योंकि इसमें जो इम्प्रूवमेंट आता है वो लंबे समय पे आता है और कई बार बहुत ही पॉजिटिव इम्प्रूवमेंट नहीं आता। मतलब पेशेंट आता है इस उम्मीद से कि उसके बाल बिल्कुल पहले जैसे घने, मोटे, लंबे, मजबूत हो जाएंगे, लेकिन जो भी ट्रीटमेंट अभी अवेलेबल हैं उनसे आप मॉडरेट इम्प्रूवमेंट की आशा रख सकते हैं। मतलब कि पहले जैसे बाल आपके हो पाने मुश्किल होता है, मतलब कि आपके बाल जो बाल बचे हैं वो बाल बच जाएंगे, प्लस दस परसेंट या किसी किसी में बीस परसेंट एक्स्ट्रा हेयर ग्रोथ आ जाएगा। इससे ज़्यादा उम्मीद करना गलत होगा इस बीमारी में, क्योंकि इस बीमारी में बहुत अच्छे बाल आने की उम्मीद नहीं रखें।
इसके अलावा इस परेशानी में कुछ इंजेक्शन बेस्ड थेरेपी भी उपलब्ध है। तो अपने देश में platelet rich plasma therapy PRP नाम की थेरेपी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इस थेरेपी में आपका ही ब्लड लिया जाता है और उस ब्लड को मशीन में डाल करके प्लाज्मा सेपरेट कर लिया जाता है और उसे इंजेक्शन में भर करके बाल के जड़ों में जगह जगह पर लगाया जाता है। तो इंजेक्शन के नाम पर भी काफ़ी लोगों को घबराहट होती है कि सिर में इंजेक्शन लगना कहीं खतरनाक ना हो, कहीं ब्रेन पे कुछ असर ना हो। तो इस इस जो पीआरपी थेरेपी है, प्लेटलेट रिच प्लाज्मा थेरेपी है, उसका कोई भी नकारात्मक असर अभी तक नहीं देखा गया है। तो पीआरपी थेरेपी जब भी आपका डॉक्टर एडवाइस दे तो उसको ज़्यादा एंग्जियस ना हो, उसके बारे में थोड़ा रिसर्च कर सकते हैं, आपकी एंग्जाइटी दूर हो जाएगी और उसको करें। तो जो पीआरपी थेरेपी है उससे भी हमें मल्टीपल सेशंस करने की ज़रूरत पड़ती है, मतलब चार से छः सेशन कम से कम अधिकांश मरीजों में ज़रूरत नहीं होती है। इसी तरह के कुछ ग्रोथ फैक्टर बेस्ड इंजेक्शंस भी अवेलेबल हैं, जैसे कि ग्रो फैक्टर नाम का इंजेक्शन भी कुछ जगहों पर पॉपुलर है। तो यदि कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रीटमेंट यूज़ किया जाए, मतलब कि खाने वाली लगाने वाली ज़रूरत पड़ने पे पीआरपी या ग्रो फैक्टर, तो अधिकांश पेशेंट में मॉडरेट लेवल का इम्प्रूवमेंट देखने को मिल जाता है।